Alright ladies and gentleman, मेरा नाम है अर्पित पाठक, आप हैं outside Dalal Street और ये है कल के लिए पूरा Trade Setup. हम सारी चीज़ों की चर्चा करेंगे, चाहे वो टेक्निकल एनालिसिस हो, चाहे वो ऑप्शन चेन हो, चाहे वो एफ I I D I के डेटा हो। इसके बेसिस पे फिर हम लोग सारी चीज़ों के एनालिसिस करके स्ट्रेटजी बनाएंगे। स्ट्रेटजी को कहाँ पे इंप्लीमेंट करना ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसके लिए मैं आपको सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स बताऊंगा, तो ओवरऑल आपका Trade Setup पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो आइए चर्चा करते हैं। परंपरा कहती है सबसे पहले हमें कुछ बड़ी खबरों की चर्चा करनी चाहिए जो एज अ ट्रेडर आपको पता होना चाहिए। बट दोस्तों ये हफ्ता सूखा है, कोई ऐसी बड़ी खबर फिलहाल तो नहीं है जिसको मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से है। खबरें डालने को तो मैं कुछ भी डाल दूं, बट नहीं है तो उसको छोड़ते हैं, सीधे ट्रेड टेक अवे की बात करते हैं। इस सेक्शन में मैं आपको बेसिकली बाजार की समरी बताता हूं ताकि आपको आराम से बाजार का एक आइडिया लग जाए। ये उनके लिए भी काफी बेटर है जो शायद उतनी टेक्निकलिटीज पे नहीं जाना चाहते हो और बिल्कुल सिंपल शब्दों में बाजार का एक स्ट्रक्चर समझना चाहते हो और समझना चाहते हैं आगे क्या हो सकता है। तो आइए बात करते हैं। सबसे पहले बाजार में एक थीम चल रही है, थीम बहुत ही क्लियर है। दिन के दौरान बाजार जाता है ऊपर, कई बार नया लाइफ टाइम हाई बनाता है, स्पेशली निफ्टी के केस में मैं बात कर रहा हूं, और फिर अंत होते होते अपनी सारी गेंस को गिव अप करके लाल कैंडल में क्लोज होता है। आओ मैं आपको एक बार इसका दिखा दूं, दर्शन करवा दूं। ये निफ्टी का चार्ट है। निफ्टी के चार्ट में अगर आप देखो 4 जून को हमारे भैया नतीजे आए थे और उससे हम लोग को शॉक लग गया। उसके बाद 3 दिन में आई स्ट्रॉन्ग रिकवरी। एक बार पूरी रिकवरी आने के बाद देखो कोई भी स्ट्रॉन्ग कैंडल नहीं है, जबकि आप कह सकते हो कि निफ्टी पर डे नया लाइफ टाइम हाई बना रहा है, लेकिन स्ट्रॉन्ग कैंडल तो छोड़ो, कैंडल ग्रीन भी नहीं बन पा रही है, कैंडल रेड बन रही है। जनरली ये होता है तो आपको बाजार में दिखाता है दबाव, दबाव इन द सेंस कि बेसिकली बाजार को सेम लेवल पे मेंटेन करके ना अपने स्टॉक्स को बेचा जा रहा है, इसको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूशन। तो यहाँ पे जो निफ्टी में हो रहा है वो क्लियर कट मुझे तो डिस्ट्रीब्यूशन नजर आ रहा है, जहां पे इंडेक्स को मेंटेन किया जा रहा है। तो ये चीज आप क्लियर कट देखो कि भाई टॉप बनाने के बाद हर दिन आपको गिरावट आती है और डे लो की तरफ क्लोज होता है। बिल्कुल फ्राइडे के सत्र में भी ऐसे ही देखने को मिला था। ब्रॉडर मार्केट देखो ना तो कमजोर है, मतलब मजबूत तो नहीं है। सिंपल आपको एक चीज समझनी है, 3 दिन पहले अगर आपने ब्रॉडर मार्केट को देखा था तो वो थोड़ा मजबूत था, उसके बाद कमजोर हुआ, फिर एक बार अच्छी रिकवरी और फिर कमजोर हो गया। तो इसका मतलब क्लियर कट ये है कि बाजार में डिस्ट्रीब्यूशन चल रहा है। अब मैं डिस्ट्रीब्यूशन शब्द 2 बार बोल चुका हूं, आप कहोगे सर ये टेक्निकल वर्ड आप जो बोलते हो ना समझाओ क्यों नहीं रहो। मैं एक बार समझा देता हूं सिंपल शब्दों में। सिंपल शब्दों में डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब है बड़ी संस्थाओं का अपने शेयर्स या होल्डिंग को बेचना। आप कहोगे अच्छा, मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन करता हूं। देखो जब हमें कोई भी शेयर बेचना हो, सोचो मैं एक रिटेलर हूं या आप एक रिटेलर हो और आपको अपना शेयर बेचना है, भाई आप सुबह उठो, आपको जब मन करे आप बेच दो, आप आराम से बेच सकते हो, आपके बेचने से बाजार को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्योंकि एज अ रिटेलर, उदाहरण के तौर पे अगर आपके पास रिलायंस का कोई शेयर है, ठीक है, कितने शेयर होंगे आपके पास? हजार, दो हजार, तीन हजार, पांच हजार, दस हजार, कितने का पोर्टफोलियो आप रिलायंस रख लोगे? दो करोड़, तीन करोड़, बहुत कर लोगे, दस करोड़, मुझे नहीं लगता है उससे ज्यादा रिटेलर करेगा। अगर आप दस करोड़ के भी रिलायंस का शेयर बेच दोगे तो ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा ना बाजार पे ना रिलायंस पे, क्योंकि भैया ट्रेडिंग वॉल्यूम आप देखो उस बड़े शेयर्स का। लेकिन आप खुद सोचो, अगर किसी एक बड़ी संस्था को बेचना है, जो कि उदाहरण मान लो एल आई सी को या S B I mutual fund को, जिनका पोर्टफोलियो लाखों करोड़ में है, तो उनके पास जो रिलायंस की होल्डिंग भी होगी वो तो हजारों करोड़ में होगी। तो अगर वो बेचेंगे या उनको थोड़ा भी ऑफलोड करना होगा तो आप सोचो, अगर बड़ी संस्थाएं ऑफलोड तो हमारे आपके जैसे नहीं कर सकती है ना, क्योंकि उनके पास जो शेयर की संख्या है वो बहुत ज़्यादा है। अब अगर आपके पास शेयर की संख्या बहुत ज़्यादा होती है तो क्या होगा, जैसे ही आप बेचोगे उसकी वजह से ही दाम गिर जाएगा, सप्लाई बढ़ जाएगी, दाम गिर जाएगा। अगर आपने सोचा था मैं रिलायंस को तीन हज़ार में, तीन हज़ार के प्राइस पे मैं एक लाख रिलायंस का शेयर बेचूंगा, अगर आप एक लाख शेयर का सेल ऑर्डर लगा दोगे तो रिलायंस का शेयर फिर एक लाख पे तीन हज़ार पे बिकेगा ही नहीं। फिर वो कहेगा कि यार मुझे दो हज़ार नौ सौ अस्सी पे बिकेगा, लेकिन ये तो आपके लिए लॉस है ना, बीस रुपए आपके वजह, आपके बेचने की वजह से बीस रुपए रिलायंस का शेयर गिर गया तो आपका मुनाफा कम हो गया। इसको कहते हैं इम्पैक्ट कॉस्ट। तो सारी बड़ी संस्थाएं अपनी इम्पैक्ट कॉस्ट को मेंटेन करना चाहती है, नहीं चाहती कि मेरे बेचने या खरीदने की वजह से शेयर प्राइस में जंप आए। अब तो बड़ी संस्थाएं क्या करेंगी, अगर उनको बेचना है तो बाजार में एक लेवल को मेंटेन करेंगी। लेवल को मेंटेन करने से क्या होता है, रिटेलर्स वहां पे लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं। अगर आप देखोगे लाइफ टाइम हाई पे बाजार है तो आपका कॉन्फिडेंस बना रहेगा और आप शेयर्स लेते रहोगे। अगर आप शेयर्स लेते रहोगे तो बड़ी पार्टीज को शेयर्स को ऑफलोड करना आसान हो जाएगा। इसको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूशन। तो ये टेक्निकल टर्म आई होप मैंने बहुत सिंपल शब्दों में बता दिया, और ये चीज आप बाजार में लगातार देख रहे हो, चाहे बल्क या ब्लॉक डील्स पे देखो, चाहे आप नए आईपीओस के माध्यम से देखो, कैसे भी देखो। वैसे IPO is not a distribution, but आपको दिख रहा है कि यार बड़े प्लेयर्स अपने होल्डिंग्स को ऑफलोड कर रहे हैं, चाहे मार्केट में चाहे मार्केट के beyond. Future is trading at a discount. अगर आप देखोगे निफ्टी चल रही है तेईस हजार पांच सौ पर, अगर मैं यहां से निफ्टी का फ्यूचर लगा दूं तो निफ्टी का फ्यूचर चल रहा है तेईस हजार चार सौ एटी सेवन पर। इसका मतलब है तेरह चौदह पॉइंट का डिस्काउंट है। फ्यूचर जनरली डिस्काउंट पे ट्रेड नहीं करता है, पर यहाँ पे फ्यूचर डिस्काउंट पे ट्रेड कर रहा है। इसके दो कारण है। एक कारण तो आपका सबसे बड़ा कारण है डिविडेंड, डिविडेंड डिक्लेयर हो रहा है इसकी वजह से, और दूसरा ये भी कारण हो सकता है कहीं ना कहीं बाजार यहाँ से थोड़ी बहुत डिप के लिए सोच रहा होगा, क्योंकि फ्यूचर के डिस्काउंट में आने के दो ही कारण हो सकते हैं। एक नहीं, वैसे तीन कारण हो सकते हैं। <laughs> सबसे पहला कारण, आपका बाजार में बहुत ज़्यादा शॉर्टिंग हो रही है, जो कि इस समय ऐसा नहीं है क्योंकि डेटा नहीं कह रहा है बहुत ज़्यादा शॉर्टिंग हो रही है। दूसरा कारण डिविडेंड डिक्लेरेशन की वजह से, जो कि बाजार में कारण है। तीसरा कारण है इंटरेस्ट रेट में कटौती हो सकती है जब तक आपका कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है, तो भी आपका फ्यूचर डिस्काउंट पे जा सकता है। तो ये तीन ही कारण हो सकते हैं फ्यूचर के डिस्काउंट पे। मुझे लगता है यहाँ पे सबसे बड़ा कारण है डिविडेंड डिक्लेरेशन। इसके बाद हो सकता है कि थोड़ी बहुत शॉर्टिंग बन सकती है जिसकी वजह से बाजार में डिप आ सकती है। फ्यूचर का डिस्काउंट पे ट्रेड करना is not a good sign in any way. Bank Nifty को भी देखो, बैंक निफ्टी आपका 51,661 पे ट्रेड कर रहा है और बैंक निफ्टी के फ्यूचर आप देखोगे 51,613 पे ट्रेड कर रही है। तो बैंक निफ्टी का फ्यूचर थोड़ा और भी ज्यादा डिस्काउंट पर है, not a good sign. ठीक है, ये तीन हमारे मेजर टेक अवे हैं। तो इन टेक अवे से मैं आपको सीधे समरी पे ले जाता हूँ और सिंपल शब्दों में बता देता हूँ। देखो, हम सारे डेटा पॉइंट देखते हैं। सबसे पहले टेक्निकल एनालिसिस की गहराइयों में बिना जाए भी अगर मैं आपको सिंपल बता दूं, निफ्टी की टेक्निकल निगेटिव है, निगेटिव। निफ्टी की ऑप्शन चेन भी हल्की सी निगेटिव साइड पे, न्यूट्रल टू निगेटिव है। तो आप देखोगे दोनों डेटा निगेटिव है। एफ I I D I का डेटा हल्का सा निगेटिव साइड पे, तो आप देखोगे तीनों डेटा निगेटिव है। इसको मैं डिटेल में भी आपसे चर्चा करूंगा, लेकिन सिंपल शब्दों में बता दूं तो मच बेटर आपके पास क्लैरिटी मिल जाएगी। बैंक निफ्टी में देखोगे टेक्निकल न्यूट्रल है, ऑप्शन चेन में न्यूट्रल है। तो बैंक निफ्टी थोड़ा न्यूट्रल साइड पे, निफ्टी में थोड़ा सा दबाव फिलहाल नजर आ रहा है इन लेवल से। आइए सबसे पहले एफ I D I के डेटा की ही चर्चा कर लें और उसके बाद हम टेक्निकल और ऑप्शन चेन पे आते हैं। अगर हम एफ I D I का मैं आपको डेटा यहीं पर बता दूं, क्योंकि मैं देखो पर डे रिसर्च करता हूँ, एनालिसिस करता हूँ और पूरे रिटर्न फॉर्मेट में करता हूँ, तो आपके आ-, सामने आने से पहले मेरे पास सारे डेटा पॉइंट और अपने पूरे लॉजिक्स क्लियर रहते हैं। तो काफ़ी होमवर्क करके ही ये वीडियो मैं बनाता हूँ आपके लिए। सबसे पहले एफ I I का, एफ I I के तीनों सेगमेंट्स पे बात करेंगे, सिर्फ कैश में नहीं। तो सबसे पहले जो सेगमेंट हम सबको ही देखता है वो है कैश सेगमेंट। कैश सेगमेंट में एफ I I ने 1800 करोड़ के आसपास की बिकवाली की है, जबकि डी I ने 1200 करोड़ खरीदारी की है। तो एफ I I का हल्का फुल्का सेल फिगर है, बहुत ज्यादा मेजर नहीं है। लेकिन अगर आप स्टॉक फ्यूचर में देखोगे तो फिर से 1700 करोड़ की बिकवाली है। तो नेट नेट आप स्टॉक फ्यूचर और कैश मार्केट में मिला दोगे तो लगभग 3500 करोड़ की बिकवाली है, तो थोड़ी ज्यादा है। अब ऑब्वियसली इस समय बल्क या ब्लॉक डील बहुत सारे इन्वॉल्व हो सकते हैं, तो मैं बहुत ज्यादा निगेटिव इसको नहीं मान रहा हूँ। एफ I I futures में कोई समस्या नहीं है, फ्यूचर्स में इनफैक्ट एफ I I की पॉजिटिव पोजीशन है, तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप ऑप्शंस में जाओगे तो ऑप्शंस में एफ I I का जो पोजीशन है वो हल्का सा निगेटिव साइड पे है। लेकिन जैसे मैं कह रहा हूँ, इस समय एफ I I से ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोज हैं प्रोस ट्रेडर की बात करोगे तो भी डेटा हल्का सा निगेटिव साइड पे। तो ओवरऑल मैं आपको एफ I D I का पूरा डेटा बता दूं, इनफैक्ट इसमें प्रो का भी डेटा है, मैं कहूँगा हल्का सा निगेटिव साइड पे टिल्ट है। और ये चीज़ इतनी अच्छी नहीं है क्योंकि आप मंथली एक्सपायरी पे जा रहे हो, तो एक तो आपकी टेक्निकल हल्की निगेटिव है, ऑप्शन चेन भी हल्की निगेटिव है और ऊपर से एफ I D I का डेटा भी हल्का निगेटिव है। इसका मतलब यह है कि या तो नीचे की साइड दबाव बन गया, या तो ये होगा कि फिर से ऊपर जाने के बाद बाजार में फिर से प्रॉफिट बुकिंग आ जाएगी, जिससे बाजार में आपको ड्रॉप देखने को मिल जाएगा। तो सिंपल शब्दों में आपको सावधानी मेंटेन करनी चाहिए। आइए टेक्निकल्स पे आते हैं और डिटेल में चर्चा करते हैं। निफ्टी में टेक्निकल निगेटिव क्यों है? सबसे पहले निफ्टी में ये जो कहानी चल रही है, नया हाई बनाने के बाद जो लगातार आप रेड में क्लोज कर रहे हो, ऐसा कब देखने को मिलता है यार? मतलब इतना तगड़ा साइन ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन हार्डली आपको देखने को मिलता है। दूसरी चीज निफ्टी में अगर आप देखो, मैं एक काम करता हूँ, थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ। जूम इन करने के बाद अगर आप निफ्टी की फिलहाल आज की कैंडल देखोगे, मतलब लास्ट सेशन की कैंडल देखोगे, एक डोजी के बाद एक ऐसी कैंडल जो उसकी पूरी बॉडी को कवर कर रहा है। ये एक बेरिश एंगल्फिंग का फॉर्मेशन है। आप में से कुछ लोग जो टेक्निकल जानते हैं वो कहेंगे सर लेकिन बेरिश एंगल्फिंग के लिए पहली कैंडल ग्रीन होनी चाहिए। हाँ भी और नहीं भी, ये भी बेरिश एंगल्फिंग है। रीजन बीइंग that कि डोजी का जो कलर है ना वो ज्यादा मैटर नहीं करता है। रीजन क्या है कि उसकी बॉडी इतनी छोटी है कि एक्चुअली में कलर तो हम और आप देते हैं ना, बाजार को थोड़ी पता है क्या लाल है क्या हरा है। तो ये डोजी की बॉडी इतनी छोटी होती है इसलिए वो ग्रीन हो या रेड हो इतना ज्यादा मैटर नहीं करती, इसलिए इसको भी बेरिश एंगल्फिंग हम कैटेगराइज करेंगे। इसके बाद अगर आप वॉल्यूम देखोगे तो हाई वॉल्यूम पे एक बेरिश एंगल्फिंग बनी है और वो भी बिल्कुल चैनल के थोड़ा ऊपर। ये एक अच्छा संकेत नहीं दे रहा है। इस बेरिश एंगल्फिंग के स्टॉप लॉस बेरिश एंगल्फिंग के टॉप पे, यानी जब तक निफ्टी इक्कीस सॉरी तेईस हजार छह सौ के ऊपर जाके टिक नहीं जाता है, 650 का लेवल है प्रिसाइसली, तब तक आप पे बाजार में दबाव बना रहेगा। ठीक है, अब बाजार में एक और चीज देखो कि नया हाई बनाने के बाद आप देखोगे ये चैनल जो था वो चैनल के आप टॉप पे हो, दिख रहा है चैनल आप ब्रेक कर चुके हो, लेकिन एक बेरिश फॉर्मेशन दिख रहा है, तो हो सकता है आप चैनल को फिर से रीटेस्ट करने आओ। रीटेस्ट कहीं ना कहीं आप बार बार कर रहे हो, 23,400 के पास चैनल की रीटेस्ट बार बार हो रही है, तो पहली सपोर्ट तो आपकी यही निकल के आती है। लेकिन सबसे नीचे बात करोगे 23,200 एक ऐसा लेवल है जहां पे बाजार कई बार डिफेंड कर रहा है। यहाँ पे आपको नहीं दिखेगा, इसीलिए मैं आपको क्या करता हूँ, थोड़े शॉर्टर टाइम फ्रेम में 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ले जाता हूँ, आपको वहां से क्लैरिटी मिल जाएगी। ये जो हमने देखा ना डेली टाइम फ्रेम पे आपको लगातार कुछ रेड कैंडल्स का फॉर्मेशन, अगर आप शॉर्टर टाइम फ्रेम पे चले जाओगे तो वो एक पैरेलल अपवर्ड मूविंग चैनल जैसा दिखेगा ऑब्वियसली, क्योंकि हम शॉर्टर टाइम फ्रेम पे जा चुके हैं। अब इस चैनल के आप बिल्कुल बॉटम पे हो, चैनल के बॉटम पे हो, बॉटम से आप सपोर्ट लेने की कोशिश करो, या तो चैनल के सपोर्ट लेने के बाद आप ऊपर जाओगे, ऊपर भी जाओगे तो भी 23,600 पे आपको रेजिस्टेंस मिल जाएगी, यानी ऊपर का रास्ता क्लियर नहीं है, वहां पे दबाव है। लेकिन अगर आपने चैनल फाइनली ब्रेक कर दिया तो चैनल अगर आपने डायरेक्ट ब्रेक कर दिया तो सीधे सीधे आप फिर तेईस हजार दो सौ पचास से लेके तेईस हज़ार दो सौ तक जा सकते हो। इसका मतलब है अगर आप clear cut risk to reward देखोगे, ऊपर के साइड लगभग 100 से 150 पॉइंट की स्पेस है, लेकिन नीचे के साइड आप देखोगे तो लगभग 200 से 250 पॉइंट की स्पेस है। तो क्लियरली आप देख सकते हो नीचे स्पेस ज्यादा है, इसका मतलब है risk to reward bullish side पर इन लेवल से नहीं है, क्लियर कट नहीं है, ठीक है। नीचे आपको सपोर्ट भी मिल जाएगी, कोई इसमें समस्या नहीं है। अगर हम निफ्टी के अब ऑप्शन चेन में गए तो इसलिए टेक्निकल हमारी निगेटिव साइड पर है, और अगर आपने चैनल को ब्रेक कर दिया, तेईस चार सौ को ब्रेक कर दिया, तो फिर आप तेईस दो सौ पचास, तेईस दो सौ तक जा सकते हो। आइए निफ्टी के ऑप्शन चेन में आ जाए। निफ्टी के ऑप्शन चेन भी आप देखोगे ना तो बुलिश साइड पे नहीं है, हल्की फुल्की कमजोरी के संकेत दे रहा है। सबसे पहले मैं आपको क्लियर कट बता दूं, तेईस हजार पांच सौ जहां पे आप निफ्टी में चल रहे हो, ठीक है, ये मेक और ब्रेक लेवल है, एम ओ बी है, मेक और ब्रेक लेवल। यहाँ पे अगर आप देखोगे हाईएस्ट, हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्ट तो नहीं है, लेकिन बिल्कुल इक्विवेलेंट कॉन्ट्रैक्ट है, लगभग पचास लाख पचपन लाख कॉन्ट्रैक्ट बुल और बेरिश साइड पे दोनों है। लेकिन अगर आप बुलिश साइड पे देखोगे तीन लाख कॉन्ट्रैक्ट कम हुए हैं और बेरिश साइड पे पंद्रह लाख कॉन्ट्रैक्ट जुड़े हैं। इसका मतलब है जो बेयर्स है ना, बेयर्स में कॉन्फिडेंस बुल्स से ज्यादा है। वही टेक्निकल एनालिसिस कह रही है और वही चीज आपको ऑप्शन चेन भी कह रही है। इसका मतलब है अगर आप ड्रॉप हो जाते हो और तेईस हजार चार सौ के नीचे ट्रेड करने लगते हो तो वहां से फिर आपको डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट की डिप और मिल सकती है, दबाव बन जाएगा मंथली एक्सपायरी पे, उसमें कोई संदेह नहीं है। ऊपर के साइड अगर मैं बात करूं तेईस हजार की बात करो, अगर आप नीचे सपोर्ट, सबसे मजबूत सपोर्ट, सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट तेईस हजार पे, ऊपर के साइड सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट मंदी के चौबीस हजार पे है। अब तेईस और चौबीस हजार की बात करने में ज्यादा बेनिफिट तो है नहीं, क्योंकि इतने दूर के कॉन्ट्रैक्ट हैं, ठीक है। इसका मतलब है किसी बड़े ट्रेडर ने स्ट्रैंगल की पोजीशन बना के रखी हुई है और उसको हेज किया होगा तो बात अलग है। स्ट्रैंगल टाइप की पोजीशन बनी हुई है, तेईस हजार से चौबीस हजार की रेंज को कैप्चर करने की कोशिश की गई है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन हमें तो इंट्राडे के पर्सपेक्टिव से समझना है ना चीजों को। इंट्राडे के पर्सपेक्टिव से सिंपल मैं आपको बता दूं, तेईस हजार पांच सौ मेक और ब्रेक लेवल है। अगर इसके नीचे जाते हो और तेईस हजार चार सौ के नीचे ट्रेड करने लगते हो अगर आप, तो फिर आपकी जो सबसे मजबूत सपोर्ट आती है वो तेईस हजार दो सौ पचास से तेईस हजार दो सौ के, इसको मैं एस वन लिख रहा हूं। काफी मजबूत सपोर्ट है, इंट्राडे के लिए आपके बहुत अच्छे से काम आएगी। लेकिन सबसे मजबूत सपोर्ट की अगर आप बात करोगे तो वो तेईस हजार पचास से तेईस हजार है, ये सबसे मजबूत सपोर्ट है, एस टू है। उसके पहले तेईस हजार दो सौ पचास से दो सौ एस वन है, और ये भी इंट्राडे में आपके वर्क करेगी, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। ऊपर के साइड से रेजिस्टेंस बात करोगे तेईस हजार छह सौ, तेईस हजार छह सौ पचास एक मजबूत रेजिस्टेंस ऐसे निकल के आता है, ये रेजिस्टेंस है। जब तक ये ब्रेक नहीं हो जाता तब तक ये एज अ सीलिंग आपका काम करेगा और मजबूत रेजिस्टेंस है, ठीक है। क्लियर है, सारे लेवल्स बिल्कुल क्लियर कट निकल के आ रहे हैं और बाजार आपको सीधी सीधी बात कर रहा है, तो बाजार की रीडिंग इस समय ठीक है, आसान लग रही है। पुट कॉल रेशियो की बात करते हैं, निफ्टी में पुट कॉल रेशियो 0.92 के आसपास है, न्यूट्रल है। ब्रॉडर मार्केट जो मैं कह रहा था थोड़ा सा दबाव बन रहा है ब्रॉडर मार्केट में, तो सबसे पहले Nifty 50 में अगर आप देखोगे 50 में से 19 कंपनी ऊपर थी और 31 कंपनी नीचे थी, तो ब्रॉडर मार्केट में भी ब्रेथ अच्छी नहीं थी। और अगर आप निफ्टी 500 देखोगे जिसमें मिड कैप स्मॉल कैप सारे आ जाते हैं, तो 7 शेयर जो ऊपर थे उसके सामने 10 शेयर गिर रहे थे। बहुत बुरा भी नहीं था लेकिन पॉजिटिव में नहीं था, स्पेशली कंसिडरिंग कि आप कौन से लेवल्स पर हो, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। वॉलिटिलिटी इंडेक्स की बात कर लो तो कुछ ज्यादा बात करने को नहीं है, डेढ़ परसेंट लगभग एक परसेंट की गिरावट आई है इंडिया विक्स में, कोई दिक्कत नहीं है। तो ओवरऑल ज्यादा अच्छे संकेत नहीं है निफ्टी में, सिंपल। बैंक निफ्टी की तरफ आते हैं। बैंक निफ्टी में भी आप देखोगे तो संकेत शुरुआत में दबाव इसने बनाया था, लेकिन जिन लेवल्स की हमने चर्चा की थी बैंक निफ्टी में, बिल्कुल वहीं से 51,200 से सपोर्ट लेने की कोशिश किया है। आइए बात करते हैं बैंक निफ्टी में। आप देखोगे कि चैनल को तो डिफेंड कर लिया बड़ी आसानी से और नीचे से एक विक सपोर्ट दिया। इसका मतलब है जो 51,200 से 51,000 का लेवल है वो एक अच्छा सपोर्ट है और एक बार दो बार ऑलमोस्ट टेस्ट हो रहा है। चैनल के अंदर जाने की कोशिश नहीं कर रहा है बैंक निफ्टी, लेकिन अगर आप कैंडल स्टिक देखोगे तो भी हल्की फुल्की स्ट्रॉन्ग नहीं है, लेकिन बेरिश एंगल्फिंग कह सकते हो, स्ट्रॉन्ग नहीं है, मैं सिंपल बता देता हूँ, लेकिन कह सकते हो। ऊपर ऑल टाइम हाई फिर से रेजिस्टेंस जैसे काम कर रहा है, यानी 52,000 के ऊपर ही जाके नया ब्रेकआउट आएगा, उसके पहले ठीक है रेंज में कोई नई बात नहीं। तो बैंक निफ्टी में इतना बुरा तो नहीं है। अगर आप बैंक निफ्टी का ओवरऑल सेटअप देखोगे चैनल के ऊपर और चैनल को डिफेंड करने की कोशिश कर रहा है। अगर हम इसमें भी बैंक निफ्टी में शॉर्टर टाइम फ्रेम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं तो बैंक निफ्टी में नीचे के साइड पे आपको क्लियर कट सपोर्ट दिख रहे हैं। यहाँ पे 51,200 से 51,000 का एक अच्छा सपोर्ट है और अगर ये ब्रेक हो जाता है तो सबसे मजबूत सपोर्ट 50,800 से 50,600 की आती है। ये तो बहुत मजबूत सपोर्ट है पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए, ये गजब के लेवल्स हैं अगर यहाँ पे आता है तो, लेकिन दूर है, ठीक है। तो बैंक निफ्टी में इतनी दिक्कत नहीं है, बैंक निफ्टी में सपोर्ट्स हैं आपके नीचे, लेकिन हाँ क्या यहाँ से लॉन्ग करोगे? बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस नहीं है। लॉन्ग तब करना चाहिए जब आपका ऑल टाइम हाई बावन हजार के एक सौ के ऊपर निकल जाए तब, यानी बावन हजार को प्रॉपरली ब्रेक कर दे, स्ट्रेंथ नहीं दिखा दे, तब आप उस साइड चले जाओ। उसके पहले कहीं भी जाना ठीक नहीं है। क-, उसके पहले लगभग यही है कि ऑप्शन जो सेलर होगा वो बड़ी रेंज को कवर करके कोशिश करेगा कि बायर्स के पैसे खा जाए, यहाँ पे यही कोशिश होगी। बैंक निफ्टी के अगर मैं ऑप्शन चेन पे चला जाता हूँ तो बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन में भी ज़्यादा डेटा नहीं है। सिंपल यहाँ पे भी इक्यावन हज़ार पाँच सौ पर मेक और ब्रेक लेवल है। यहाँ पे भी देखोगे इक्वल कॉन्ट्रैक्ट है, लेकिन ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट कहीं पे भी जुड़े नहीं है। नीचे आप देखोगे सबसे बेस्ट सपोर्ट लेवल 51,000 पे है, तो वो तो हमें पता ही है, कोई बात नहीं है। ऊपर 52,000 पे सबसे बड़ी रेजिस्टेंस है, ये भी हमें पता है, कोई नई बात नहीं है। तो ऑप्शन चेन और टेक्निकल यहाँ पे तो मतलब एक ही बात कर रही है, कोई नया डेटा आपको देने में असफल है।
अब यहाँ से मैं पुट कॉल रेशियो की बात करता हूँ। बैंक निफ्टी के पुट कॉल रेशियो लगभग एक के आसपास है, बिल्कुल न्यूट्रल है। बैंक निफ्टी की ब्रेथ देखोगे बारह में से तीन शेयर ऊपर थे और नौ शेयर नीचे थे, तो यहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं है। सरकारी बैंक लगातार अंडर परफॉर्म कर रहे हैं, प्राइवेट बैंक फिर से आउट परफॉर्म कर रहे हैं, तो सरकारी बैंकों में लगभग आई थिंक एक परसेंट की करेक्शन हमें यहाँ पे देखने को मिली है। आइए सारे डेटा पॉइंट देखने के बाद ये समझ में आया निफ्टी में थोड़े कमजोरी के संकेत है। बैंक निफ्टी कमजोरी के संकेत तो नहीं है, लेकिन तेजी करने की कोई जल्दबाजी भी नहीं है, तो ठीक है, हल्का सा न्यूट्रल टू निगेटिव बाजार का स्ट्रक्चर है। अगर बाजार का स्ट्रक्चर न्यूट्रल टू निगेटिव है तो हमारी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए? स्ट्रेटेजी बहुत ही क्लियर है। सबसे पहले आपको ध्यान रखना चाहिए, आप मंथली एक्सपायरी में जा रहे हो। मंथली एक्सपायरी में हमेशा बड़े गेम्स होते हैं, तो आपको सेफली ट्रेड करना चाहिए, तो कॉशन मेंटेन करना चाहिए। यहां से कोई भी अग्रेसिव बाइंग नहीं करेंगे, क्योंकि बाइंग के लिए bank Nifty all time high के ऊपर निकल जाए तब बाइंग करेंगे, उसके अलावा कोई बाइंग करने का कोशिश नहीं है। प्रॉपर ब्रेकआउट हो जाए फिर देखेंगे। यहां इन लेवल से बाइंग करने में आपकी रिस्क रिवॉर्ड नहीं है, बिल्कुल क्लियर कट बता रहा हूँ, इन लेवल से बाइंग करने में रिस्क रिवॉर्ड नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप बाइंग करना चाहते हो, बाजार का ट्रेंड अभी भी बुलिश साइड पे, तो डिप आती है तो आपको एंट्री करने के मौके मिल जाएंगे। अब आप कहोगे सर कौन से लेवल्स, तो आइए लेवल्स की चर्चा करते हैं। निफ्टी के केस में सबसे पहले रेजिस्टेंस बहुत ही क्लियर है, पिछली बार भी चर्चा की थी, इस बार भी है, तेईस हजार पांच सौ पचास से तेईस हजार छह सौ ये रेजिस्टेंस है। छह सौ पचास छह सौ साठ को आप एज अ एस एल लगा सकते हो। नीचे के साइड सबसे पहली सपोर्ट तेईस हजार चार सौ पच्चीस से तेईस हजार चार सौ है, पहली सपोर्ट है, ये नहीं कहे सबसे मजबूत सपोर्ट है। ये बच भी सकती है, नहीं भी बच सकती, ब्रेक भी हो सकती है, मंथली एक्सपायरी है, ये बेस्ट बाइंग लेवल नहीं है। अगर आप नीचे बात करोगे, मुझे लगता है कि सबसे अच्छे लेवल कल के सत्र के लिए एटलीस्ट तेईस हजार दो सौ पचास से तेईस हजार दो सौ है, ये बेस्ट बाइंग लेवल है। अगर कमजोरी आती है तो इन लेवल्स पे कहीं ना कहीं निफ्टी रुकने का प्रयास करेगा। उसके नीचे तो पोजिशनल ट्रेडर्स के बाइंग लेवल है, इनकी चर्चा मैं नहीं करूंगा, जब आप पास में आ जाएगा तब करेंगे, ठीक है, क्योंकि सारे लेवल्स हम लिख के रखते हैं। बैंक निफ्टी में रेजिस्टेंस ऑल टाइम हाई 52,000 है, उसके ऊपर निकलता है तो तेजी करेंगे, यहां से तो कोई तेजी करने के लिए आपको जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। पहली सपोर्ट 51,200 से 51,000 है, मजबूत सपोर्ट है, बार बार डिफेंड हो रहा है और हो भी सकता है। अगर इसके नीचे जाता है तो स्टार मैंने लगाया, सबसे मजबूत बाइंग लेवल है पचास सात सौ पचास से पचास हजार छह सौ, बहुत मजबूत सपोर्ट ये निकल के आ रही है। तो क्लियर कट लेवल्स भी है, ओवरऑल स्ट्रेटेजी भी क्लियर है और बाजार भी क्लियर है, बढ़िया है। सिंपल लास्ट में यही कहूंगा कि बाजार में इस समय जल्दबाजी खरीदने के साइड ना करें, ट्रैप हो सकते हो, मंथली एक्सपायरी भी है, तो अगर आपने इस समय पैसा कमाया है बुलिश साइड पे तो ये टाइम है कि जहां पे आप पैसा बचाने के बारे में सोचो, सोचो अगर आप बुलिश साइड पे हो। अगर आप मिस आउट हो गए थे तो भी अच्छी बात है क्योंकि डिप आएगी तो आपको बाइंग करने की अपॉर्चुनिटी देगा, ठीक है, दोनों के लिए बढ़िया मार्केट है। ओवरऑल ये थी एनालिसिस। प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। I will see you again tomorrow, take care.